इस वीडियो में हम लोग एक्सरसाइज 5.3 के क्वेश्चन नंबर 3 के पार्ट 7 को डिस्कस करेंगे। Given a is equal to 8, a n is equal to 62, S n is equal to 210, find n and d। इसके अंदर अगर हम गौर से देखें तो हमारे पास कितनी इंफॉर्मेशन है, तीन इंफॉर्मेशन है। एक है ए एट दिए हुए, ए एन सिक्सटी टू दिए हुए और S N is equal to two hundred ten दिए हुए। तो अगर हम देखें इसमें तो ए एन जो है वो हमें लास्ट टर्म है, एल भी इसको कह सकते हैं। एस एन जो है सम के लिए हम दो फॉर्मूला यूज करते हैं, तो एक वो जो लास्ट टर्म वाला फॉर्मूला है अगर उसको अगर हम लगाएंगे इसमें तो हमें आसानी से क्या हो जाएगा, डी मिल जाएगा। तो चलिए उसको लगा करके हम लोग देखते हैं। S N is equal to N by two A plus L, और इसको अगर बदल करके अल्टरनेटिवली लिखें तो N by two A plus L is equal to S N. तो चलिए वैल्यू को पुट करके हम लोग देखते हैं और उसके बाद एन को निकालने की कोशिश करते हैं। एन बाई टू ए की जगह में एट बैठाना है और एल के जगह में सिक्सटी टू और एस एन के जगह में टू हंड्रेड टेन। अब इसके बाद अगर आगे बढ़े तो एन बाई टू एट और सिक्सटी टू को ऐड करेंगे तो सेवेंटी, सेवेंटी उसके बाद is equal to two hundred ten. Seventy को अगर शिफ्ट कर दें तो N by two is equal to two hundred ten by seventy और कैंसिल आउट करेंगे तो थ्री आएंगे और N is equal to three into two is equal to six. तो इस तरह से हमें एन मिल चुके हैं। अब हमारा दूसरा टारगेट है वो है डी है, और डी निकालने के लिए हमारे पास जो पुराना फॉर्मूला है, बेसिक फॉर्मूला है, वो है a plus N minus one D is equal to N. A की जगह में हम लोग एट लिखते हैं, एन की जगह जो कि अभी हमें मिले हैं वो है सिक्स, सिक्स माइनस वन, और डी तो हमें पता करना उसको छोड़ देंगे, is equal to A N के जगह में सिक्सटी टू जो कि दिए हुए हैं। अब eight plus five D is equal to sixty two, five D is equal to sixty two minus eight, again five D is equal to fifty four and D is equal to fifty four by five. इस तरह से हमने आसानी से इंफॉर्मेशन, जो तीन इंफॉर्मेशन थे उसको यूज करते हुए हमने एन और डी निकाल दिए। इससे पहले हम लोग सिक्स्थ पार्ट को हम लोग डिस्कस कर चुके, इसके बाद और सम को हम लोग डिस्कस करेंगे। आप हमारे चैनल से जुड़े रहिए, इसे सब्सक्राइब भी करिए और बेल आइकन भी जरूर दबाएं ताकि हम इस तरह की वीडियो को आप तक सही समय पर पहुंचा सके। Thank you.